हाय एवरीवन, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो लेक्चर में। हिमाचल प्रदेश 2011 के सेंसस को कंटिन्यू करते हुए आज हम अपना नेक्स्ट पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं। और इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन की अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस की। तो डिटेल में इस वीडियो लेक्चर को डिस्कस करेंगे, क्या क्या क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं उन सभी को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है शेड्यूल्ड ट्राइब की। सबसे पहला पॉइंट आपको यहाँ पर जो याद रखना है वो है टोटल पॉपुलेशन ऑफ एसटी। तो टोटल पॉपुलेशन कितनी है? तीन लाख बानवे हज़ार एक सौ छब्बीस। ये डाटा आपको सबसे पहले याद होना चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि अगर हम पॉपुलेशन वाइज बात करते हैं एसटी की, तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो है वो टॉप रैंक पे आता है। तो पूरा सीक्वेंस हम जानेंगे। सबसे पहले नंबर पे आता है आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट। इनके आपने एज it is notes बना लेने हैं। सेकेंड नंबर पे आपका आता है कांगड़ा और थर्ड नंबर पे आपने याद रखना है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। तो ये टॉप थ्री का सीक्वेंस है। लास्ट से अगर हम बात करते हैं तो लास्ट से भी आपने याद रखना है, सबसे पहले नंबर पे आता है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर। सेकंड नंबर पे हमें देखने को मिल जाता है ऊना डिस्ट्रिक्ट और थर्ड नंबर पे हमें देखने को मिलता है डिस्ट्रिक्ट शिमला। तो ये हमारे पास टोटल पॉपुलेशन का सीक्वेंस है, ठीक है, टॉप से भी और बॉटम से भी। इसके बाद हम कैटेगरीज की बात करते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे रूरल पॉपुलेशन की। इसमें भी हम अलग से डिस्कस करेंगे, मेल का अलग से करेंगे और फीमेल का हम अलग से करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रूरल मेल की। तो इसमें आपने याद रखना है सबसे पहले नंबर पे जो डिस्ट्रिक्ट है वो है चंबा। सेकेंड नंबर पे हमें देखने को मिल जाता है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा और तीसरे नंबर पे हमें देखने को मिलता है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। सेम सीक्वेंस है जो आपका पॉपुलेशन का था, ठीक है। पर जब हम लास्ट से बात करते हैं तो लास्ट में हमें थोड़ा सा चेंज यहाँ पर देखने को मिलता है। पहले नंबर पे हमीरपुर ही है, ठीक है। यहाँ पर देखो टोटल पॉपुलेशन में सेकंड नंबर पे आपका डिस्ट्रिक्ट ऊना आता है, पर जब हम रूरल वाइज बात करते हैं तो लास्ट से सेकंड नंबर पे हमें देखने को मिलता है शिमला। तो यहाँ पर आपका डिफरेंस हमें देखने को मिलता है और थर्ड नंबर पे है डिस्ट्रिक्ट ऊना, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा सा आपने याद रख लेना है। इसके बाद अगर हम फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल में भी जो मेल का था, जो हमने अभी डिस्कस किया, यही फीमेल का सीक्वेंस है रूरल के केस में। तो ये भी आपने याद रखना है। तो इसको अब हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं अर्बन की। अर्बन में भी हम अलग से देखेंगे मेल का और फीमेल का। तो सबसे पहले हम मेल कैटेगरी की बात करते हैं। मेल में सबसे पहले नंबर पे जो डिस्ट्रिक्ट है वो है कांगड़ा। सेकंड नंबर पे हमें देखने को मिल जाता है कुल्लू। यहाँ पर आपको देखो डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अभी तक मेल का जो टॉप का सीक्वेंस था वो था चंबा, कांगड़ा और किन्नौर। पर जब हम अर्बन की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखने वाली चीज़ें है। जैसे फर्स्ट नंबर पे आपका कांगड़ा है, सेकंड पे कुल्लू है और तीसरे नंबर पे हमें देखने को मिल जाता है शिमला, ठीक है। इसके साथ साथ आपने लास्ट का सीक्वेंस जो याद रखना है, लास्ट से पहले नंबर पे आपको पता है कि लाहौल स्पीति और किन्नौर दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स है जो आपके जहाँ पर अर्बन पॉपुलेशन आपकी बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों को तो आपने याद रखना ही है। इसके साथ साथ तीसरे नंबर पे आपने याद रखना है ऊना को, ठीक है। और फोर्थ नंबर पे याद रखना है हमीरपुर।
तो ये वाला सीक्वेंस आपने याद रखना है लास्ट का। अब अर्बन में अगर हम फीमेल की सीक्वेंस की बात करते हैं, ठीक है, इसको भी हम देख लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर आपको टॉप के सीक्वेंस में थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आ जाएगा। फीमेल अर्बन में सबसे टॉप नंबर पे आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू, सेकंड नंबर पे है कांगड़ा और थर्ड नंबर पे है शिमला। क्लियर? तो ये सीक्वेंस याद रखना है। लास्ट का सीक्वेंस सेम है जो अर्बन मेल का है। लाहौल स्पीति और किन्नौर ऐसे जहाँ पर अर्बन पॉपुलेशन आपकी जीरो है, तीसरे नंबर पे वही ऊना और फोर्थ नंबर पे वही हमीरपुर। तो इसमें कोई भी चेंज आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। तो टॉप का सीक्वेंस आपने यहाँ से याद रखना है। इसके बाद जो नए सिरे से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जैसे अगर हम रूरल में बात करते हैं तो रूरल के केस में कहाँ पर आपको फीमेल पॉपुलेशन ज़्यादा देखने को मिलती है मेल पॉपुलेशन से, तो ऐसे कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको हम देख लेते हैं। एक तो याद रखना है आपने हमीरपुर, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। दूसरा डिस्ट्रिक्ट आपने याद रखना है कांगड़ा, और तीसरा डिस्ट्रिक्ट है किन्नौर, चौथा डिस्ट्रिक्ट है आपका लाहौल स्पीति और पांचवा डिस्ट्रिक्ट है आपका मंडी। तो ये पांच डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर फीमेल रूरल पॉपुलेशन ज़्यादा है as compare to male rural population. इसी तरह से अर्बन का भी आप याद रख लो, अर्बन में सिर्फ एक ही डिस्ट्रिक्ट ऐसा देखने को मिलता है जहाँ पर फीमेल पॉपुलेशन ज़्यादा है आपकी एज़ कंपेयर टू मेल, और वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट हमें देखने को मिलता है, कुल्लू। तो ये था हमारा ST population 2011 census. Detail में हमने इसको डिस्कस किया, इससे बाहर आपका कुछ भी क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी एक HP GK की MCQ booklet आती है और साथ में ही Economic Survey की जो pdf है, ये दोनों ही आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी रुपीज़ वन नाइन नाइन में। तो अगर कोई इसको परचेज़ करना चाहता है तो हमारे Telegram channel से ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इन दोनों PDFs को परचेज़ कर सकते हैं।